Hi viewers, welcome back. आज मैं जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो है Stuffed Appe. तो चलिए बना लेंगे Stuffed Appe. सबसे पहले लेना है Fermented Idli Batter. ये दो कप मैंने लिया है और ये जो इडली का बैटर है एकदम ही गाढ़ा होना चाहिए। जब भी आप बनाओ इसमें बहुत ही कम पानी डालना है। और इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड पर अभी रख देंगे। अब देख लेंगे स्टफिंग के इंग्रेडिएंट्स। दो स्टीम कुक किए हुए आलू लेने हैं बड़ी साइज़ के और इन आलू को अच्छे से मैश कर देना है। इसमें थोड़ी भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। और इसके अंदर ऐड करेंगे Boiled Noodles. इन नूडल्स को इस तरह से छोटे टुकड़े करने के बाद नमक के पानी में बॉईल कर लिया है। तो मैं ऐड कर रही हूँ one plus three fourth cup boiled noodles, three fourth cup कद्दूकस किया हुआ गाजर, one fourth cup spring onion का green part, three tablespoon spring onion का वाइट पार्ट और थ्री टेबलस्पून प्याज finely chop, yellow capsicum two tablespoon, green capsicum three tablespoon, red capsicum two tablespoon. और मैंने कुछ मसाले लिए हैं। दो से तीन हरी मिर्च लेनी है, अदरक का एक बड़ा टुकड़ा और पाँच कलियाँ लहसुन की। इन सबको हम मिक्सी में पेस्ट बना लेंगे और साथ में हमें ऐड करना है नमक। तो बस इन सारी चीज़ों का एक पेस्ट तैयार कर लेना है। ये भी ऐड कर देंगे और साथ में ऐड करना है one tablespoon soy sauce, one tablespoon red chilli sauce और one tablespoon green chilli sauce, black pepper powder half teaspoon. और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। जो आलू हैं वो इन सारी चीज़ों में अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि आलू इन सारी चीज़ों को अच्छे से बाइंड कर ले। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए तो एक छोटा सा बॉल बना के चेक कर लेंगे वेदर ये अच्छे से बाइंड हो रहा है या नहीं। तो बस ये अच्छे से बाइंड हो गया है तो इसे हम रख देंगे साइड पर और बना लेंगे चटनी। चटनी के लिए मैंने लिया है नारियल के इस तरह के टुकड़े हैं वन फोर्थ कप, और चने लेने हैं वन फोर्थ कप से आधे, यानी वन एट्थ कप चने लेने हैं। जो चने हैं वो इस तरह के मैं यूज़ कर रही हूँ। चॉप किया हुआ हरा धनिया वन फोर्थ कप, मसालों में दो से तीन हरी मिर्च, दो कलियाँ लहसुन, एक छोटा अदरक का टुकड़ा, स्वाद अनुसार नमक डालना है, शक्कर हाफ टी स्पून और थोड़ा सा नींबू का रस। बस इसे मिक्सी में चला लेंगे और ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करके चटनी प्रिपेयर कर लेनी है। इसे निकाल लेंगे। और अब जो हमने स्टफिंग प्रिपेयर किया था उसमें से हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे इस तरह के। बस ये रेडी है। तो चलिए अब बना लेंगे अप्पे। अप्पे मेकर गरम करने के लिए रख दिया है और इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा तेल डाल देना है। इसे अच्छे से ब्रश कर लेंगे और जो बॉल्स हमने बनाए हैं वो Idli Batter में डालकर अच्छे से इसे कोट कर लेना है। इसे अच्छे से कोट कर लेंगे और बस इसे अप्पे मेकर में ड्रॉप करते जाएंगे इस तरह से। तो सारे बॉल्स Idli Batter में डालने हैं और इसे हमें कोट करते हुए अप्पे मेकर में डालते जाना है। अगर आपको लगे कि कोटिंग कम पड़ रहा है तो स्पून में थोड़ा सा Idli Batter लेकर रखे हुए अप्पों पर वापस से थोड़ा-थोड़ा Idli Batter डाल दीजिए इस तरह से। और बस सारे अप्पे रखते जाइए और गैस स्लो करके ढक्कन लगाकर इसे तब तक होने देंगे जब तक ये नीचे से हल्के गुलाबी हो जाए। तो इसे इसी तरह से ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर हम चेक कर लेंगे। बस ये रेडी है और सारे अप्पे हम पलट लेंगे और वापस से सारे अप्पों में दो तीन बूंद तेल डालना है और वापस से ढक्कन लगाकर स्लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए होने देंगे। और पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। ये अप्पे एकदम रेडी है। तो बस अब इन्हें निकाल लेंगे। इसे आप चटनी और सॉस के साथ सर्व कर सकते हो। एक बार खोल के देख ले, ये बाहर से एकदम क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। So the stuffed appe are ready to serve.
Recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.